आज मैं लेकर के आई हूँ आप सबके लिए बहुत ही टेस्टी आलू गोभी मटर की सूखी सब्जी की recipe. आप इसे रोटी के साथ में खाइए, पराठे के साथ में खाइए या दाल चावल के साथ में खाइए, ये बहुत ही टेस्टी लगती है, झटपट से बन जाती है। तो चलिए recipe शुरू करते हैं। उससे पहले welcome to amazing kitchen recipes. अगर वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक ज़रूर करें। तो यहाँ पे सब्जी बनाने के लिए कढ़ाई में डाल रही हूँ सरसों का तेल, लगभग छः से सात बड़े चम्मच। तेल को गर्म होने देंगे और तेल जब गर्म हो जाएगा ना तो यहाँ पे मैंने तीन आलू लिए हैं मीडियम साइज़ के, मोटे मोटे पीस में कट करके लिए हैं। और अब इसमें एक गोभी का मीडियम साइज़ का फूल भी डाल रही हूँ मैं। तो इस तरीके से थोड़े बड़े बड़े पीस में मैंने कट किया है और बहुत अच्छे से वॉश करके लिया है। अब दोनों चीज़ों को अच्छे से भूनना है और इस तरीके से भूनना है कि गोभी और आलू दोनों लगभग 90 टू 95 परसेंट तक कुक भी हो जाए, पक भी जाए। तो ढक्कन ढक के इसे एक से दो मिनट पकाएंगे, फिर ढक्कन हटाएंगे और फिर स्टर करेंगे। इसी तरीके से करके आलू और गोभी को दोनों को भूनेंगे, इससे ये जल्दी से भुन भी जाएंगे और ये जो सब्जी है ये लगभग 90 टू 95 परसेंट तक पक भी जाएगी। तो बस इसी तरीके से आपको ढक्कन ढकना है और फिर इस तरीके से एक से दो मिनट बाद ढक्कन हटाइए। फ्लेम आप मीडियम टू मीडियम हाई रख सकते हैं, लेकिन अगर मीडियम हाई करते हैं तो आप एक मिनट बाद ढक्कन हटा के ज़रूर इसे स्टर कर दें, नहीं तो सब्जी नीचे से जल जाएगी। तो बस यहाँ पे सब्जी बहुत अच्छे से भुन गई है और लगभग ये 95 परसेंट तक कुक हो गई है, पक गई है। इसे निकाल रही हूँ, फ्लेम मैंने अभी ऑफ कर दी है। तो इसे निकाल के साइड में रखते हैं। अब ग्राइंडिंग जार में डाल रही हूँ लगभग डेढ़ इंच के करीब अदरक, साथ में दो हरी मिर्च और लगभग एक चौथाई कप जितना हरा धनिया। थोड़ा पानी डाला मैंने और सारी चीज़ों को अच्छे से ग्राइंड करके इस तरीके से मैंने एक चटनी तैयार कर ली है। और बस यहाँ पे चटनी को कटोरी में निकाल करके अब साइड में रख रही हूँ। कढ़ाई में जो तेल बचा था इसमें डाल रही हूँ आधा छोटी चम्मच जीरा, इसी के साथ में एक चौथाई चम्मच राई और एक चौथाई चम्मच से भी आधा मेथी दाना। ये सारी चीज़ों को लो फ्लेम में थोड़ा सा सौते होने देंगे और इसमें अब डाल देंगे चटनी जो अभी ग्राइंड करके तैयार करी थी। अब चटनी को अच्छे से भूनना है, फ्लेम मीडियम में कर लूँगी मैं। और बोल में जो चटनी बच गई थी थोड़ी सी, मतलब कटोरी में जो चटनी बच गई थी उसमें थोड़ा सा पानी डाल के उसे भी मैंने ऐड कर लिया है। अब लगातार चलाते हुए चटनी को भून लेंगे जब तक जब तक कि इस तरीके से ऑयल ना सेपरेट दिखने लगे। और इसमें डाल देंगे साथ में एक चौथाई चम्मच जितनी हींग। हींग ज़रूर ऐड करें, बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है सब्जी में इसका। अच्छे से भूनेंगे लगातार चलाते हुए। तो ये देखिए सारी चीज़ें अच्छे से भुनी हुई दिख रही हैं ना। तो इसमें डाल देंगे आधा छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, एक बड़ा चम्मच धनिया पाउडर, इसी के साथ में आधा बड़ी चम्मच मैंने डाल दिया है कश्मीरी लाल मिर्च पाउडर। मिर्च मैंने पहले ही ऐड कर ली थी हरी। और अच्छे से सारी चीज़ों को भून लेंगे लगभग आधे मिनट तक। और इसमें अब मैं भुना हुआ जीरा ऐड कर रही हूँ लगभग एक चौथाई चम्मच जितना। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे और बस मसाले भुन गए हैं, इसमें डाल देंगे दो टमाटर की प्यूरी। अच्छे से मिक्स करेंगे इसे।
और इसी के साथ में यहाँ पे मैं इसमें ऐड करने वाली हूँ आधा कटोरी मतलब हाफ बोल जितनी मटर। यहाँ पे मैंने फ्रेश मटर ली है, अगर आपके पास फ्रोज़न हो तो आप वो भी ले सकते हैं। स्वाद अनुसार यहाँ पे मैंने नमक भी ऐड कर दिया है। सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे और अब टमाटर मटर अच्छे से भुन जाएं, पक जाएं, इसके लिए ढक्कन ढक के दो से तीन मिनट के लिए मीडियम फ्लेम में इस तरीके से पका लेंगे। तो यहाँ पे देखिए ऑयल सेपरेट हो गया है, मतलब मसाले हमारे बहुत अच्छे से पक गए हैं, टमाटर भी अच्छे से पक गया है, मटर भी भुन गई है। इसमें डाल रही हूँ एक चौथाई कप जितना दही। फ्रेश दही लीजिएगा, खट्टा मत लीजिएगा। हल्का सा दही को मिक्स करके लेंगे। फ्लेम बिल्कुल लो रखी थी मैंने जब दही ऐड किया और अब फ्लेम को मैंने मीडियम में कर लिया है और लगातार इस तरीके से स्टर करना है जब तक जब तक कि इस तरीके से ग्रेवी में बबल्स ना आने लगे। तो यहाँ पे बबल्स आने लगे हैं, मतलब उबाल सा आने लगा है ग्रेवी में, इसका मतलब अब दही नहीं फटेगा। अब जल्दी से दही भी पक जाए मसालों के साथ में तो ढक्कन ढक देंगे दो मिनट के लिए। फ्लेम मैंने मीडियम रखा था और यहाँ पे ये देखिए मसाले अच्छे से भुन गए हैं और अच्छे से भूनेंगे जब तक जब तक कि मसाले इस तरीके से सिंक ना हो जाएं और हल्का हल्का सा ऑयल ना सेपरेट दिखने लगे। इसमें डाल देंगे आलू और गोभी। आलू गोभी डाल करके बहुत अच्छे से सारी चीज़ों को मिक्स करना है और आलू और गोभी दोनों ही लगभग 95% तक पके हुए हैं, तो बस इन्हें ज़्यादा पकाने की भी ज़रूरत नहीं होगी। तो अच्छे से मिक्स करेंगे इस तरीके से और बस अब इस टाइम पे ढक्कन ढक देंगे और अब फ्लेम को मीडियम करके दो मिनट के लिए सब्जी को पका लेंगे। तो दो मिनट हो गए हैं, दो मिनट बाद ढक्कन हटाएंगे और इसमें डालेंगे एक टमाटर। टमाटर के जो सीड्स होते हैं, दाने होते हैं, वो निकाल करके डालिएगा और साथ में डाल देंगे एक चौथाई चम्मच जितना गरम मसाला पाउडर, एक चौथाई चम्मच जितना ही किचन किंग मसाला। सारी चीज़ों को बहुत अच्छे से मिक्स करेंगे और अभी दो से तीन मिनट के लिए अभी आपको इसे और पकाना है। तो फिर से अभी ढक्कन ढक देंगे और इसे पकने देंगे। इससे क्या होगा, टमाटर भी भुन जाएंगे, पक जाएंगे। तो बस दो से तीन मिनट हो रहे हैं और यहाँ पे सब्जी भी हमारी बहुत अच्छे से पक गई है। ये देखिए आलू भी कितने अच्छे से पके हुए हैं, गोभी भी बहुत अच्छे से पकी हुई है और टमाटर भी अच्छे से भुन गए हैं। तो बस यहाँ पे सब्जी जो है बन करके तैयार है। इसमें डालेंगे हरा धनिया, अच्छे से मिक्स करेंगे और बस अब फ्लेम को मैं कर रही हूँ ऑफ और इसे इसी तरीके से गर्मा गर्म सर्व करिए। बहुत ही टेस्टी सी आलू गोभी मटर की सूखी सब्जी बनकर के तैयार है। recipe ज़रूर ट्राई करिएगा, आपको बहुत पसंद आने वाली है। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ कर लें और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। साथ में कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आपको हमारी रेसिपीज़ कैसी लगती हैं। Thank you for watching video.